तो इस वीडियो पे मैं तुमको BGMI 3.4 update के कुछ ऐसे ट्रिक्स एंड ग्लिचेस बताने वाला हूं जिसको तुमको जानना ही चाहिए, क्योंकि अगर तुम्हारे अलावा एनिमी को पता चल गया तो भाई वो ऐसे ऐसी जगह छुप के तुमको मारेगा, तुमको पता तक नहीं चलने वाला। रही बात ये कि मैं अभी ट्रिक्स वगैरह क्यों डाल रहा हूँ, तो देखो भाई मेरे पास अभी जो गेम प्ले है वो एडिटेड नहीं है, दो तीन दिन में हो जाएगा, जिसके बाद मैं गेम प्ले एडिट कर दूंगा। तब तक के लिए कुछ तो चाहिए ना डालने के लिए, तो बस ये वाले वीडियो तुम पूरा देखना, क्योंकि एक से बढ़कर एक ट्रिक्स एंड ग्लिचेस है इस वाले वीडियो पे, तो एंड तक देखना इसको। सबसे पहला ग्लिच मैं तुम लोगों को बताता हूँ BGMI का, जो कि अभी लेटेस्ट चल रहा है, अभी भी वर्क कर रहा है। अगर तुम जाको देखोगे तो ये काम करेगा। तो इसके लिए तुमको चाहिए वम्पायर वाली पावर, वो लेके आ जाना है तुमको ये वाली जगह। ये कौन सी जगह है? ये है रोजोक का रिकॉल टावर। यहाँ पर बहुत सारे बंदे आते हैं, तुम भी आते होंगे। तो देखो यहाँ पर ना ये वाली स्क्वाड हाउस है जिसके ऊपर ये टंकी देखने को मिल जाएगा तुमको, ठीक है। यहाँ पर आके तुमको क्या करना है, जो वम्पायर वाली पावर है उसको एक्टिवेट करना है। कुछ इस तरीके से ऊपर जाओगे, थोड़ा और ऊपर जाना, जैसे ही तुम बहुत ऊपर चलो जाओगे उसके बाद क्या करना, वम्पायर वाली पावर से एग्जिट कर देना। एग्जिट करने के बाद पैराशूट ओपन करना, पैराशूट ओपन होके जैसे ही तुम जमीन पे लैंड करोगे इस घर के छत पे, उसके बाद क्या करना, ये वाली चाकू पकड़ लेना अपने हाथ में, जो कि डिफॉल्ट मिल जाता है हर बंदे के पास, ठीक है। इसको लेके आ जाना टंकी के ये वाली जगह जहां पे मैं जा रहा हूँ। स्प्रिंट को कर देना लॉक। स्प्रिंट जैसे ही तुम लोग लॉक करोगे कुछ इस तरीके से ये जो टंकी है इसके अंदर तुम बड़े आराम से आ जाओगे। अब यहाँ पे आने के बाद तुमको एक अच्छा खासा एंगल देखने को मिल जाएगा चारों तरफ से। जो भी रिकॉल करने वगैरह आएगा तो उसको तुम ऐसे ही चमका सकते हो, वो तो डर जाएगा कि कोई बंदा कहाँ पे छुपा हो सकता है। और ये इसलिए भी याद रखना कि कोई बंदा यहाँ पे ना छुपा हो, ताकि तुम अगर रिकॉल करने आए तो तुमको ऐसा ना हो कि कोई बंदा कहाँ पे है। तो ये ट्रिक का यूज करके तुम किसी भी बंदे को चौंका सकते हो, अपने टीममेट को भी बड़ा हैरान कर सकते हो। और मैं पहले ही बता दूं कि यहाँ से नेट बाहर जाती है, मौली बाहर जाती है और यहाँ से फायर भी तुम कर सकते हो। और यहाँ से अगर निकलना है तो बस जॉयस्टिक यहाँ पर आगे पीछे करना, तुम यहाँ से बड़े आराम से निकल जाओ। सेकंड ग्लिच मैं तुम लोगों को बताता हूँ, ये वाली जो व्हीकल है 3.4 अपडेट में आया है, ये तुमको इस जगह पे देखने को मिल जाएंगी। इस व्हीकल को लेना, मैप के कहीं पर भी चले जाना जहाँ पे जोन वगैरह है, वहां पे क्या करना, तुम लोग इस व्हीकल को रोक देना, वम्पायर वाली पावर यूज करके इसके ऊपर कुछ इस तरीके से चढ़ जाना। इस जगह पे आके अगर तुम प्रोन कर देते हो उसके बाद तुम हाइड हो जाओगे। हालांकि मैं अभी दिख रहा हूँ क्योंकि मेरा जो बैकपैक है ना वो मेरे ही पास है। अगर तुम्हारे पास बैकपैक वगैरह नहीं होगा या फिर ब्लैक कलर का बैकपैक होगा, तुम पूरी तरीके से इसके अंदर हाइड हो जाओगे, ठीक है। और अगर तुम्हारे पास ब्लैक सूट वगैरह है कोई तो वो पहन के आ जाना, फिर तो कोई भी बंदा तुमको नहीं देखने वाला। तो अगर तुम कोई ट्रोलिंग वीडियो बनाते हो, विक्टर वाली वीडियो बनाते हो, तो ये तुम्हारे लिए बेस्ट है। कोई भी बंदा आएगा तो इतना ध्यान नहीं देगा, जब तक वो तुमको ध्यान देगा तब तक तो तुम उसको बड़े आराम से मार दोगे। तो थर्ड ट्रिक की मैं बात करता हूँ। देखो तुम में से बहुत सारे लोग लिविक मैप खेलते होंगे, ठीक है। लिविक मैप जैसे स्टार्ट करोगे यहाँ पर तुमको एक ही क्रिम्जन कैसल देखने को मिलता है। तो इस क्रिम्जन कैसल के देखो ये वाली लोकेशन पे आना, मैं बिना गन के आया हूँ, तुम्हारे पास गन होगा तब तो अच्छा चीज होगा, ठीक है। गन लेके आना इस वाले जगह पे। और ये जो रोड दिख रहा है ना, बस इसके पास कुछ इस तरीके से जाना, एक टाइम पे जाके जो तुम्हारा पैर है ना इस जमीन के अंदर धंसने लगेगी, कुछ इस तरीके से देखो। तो यहाँ पर आके तुमको कर देना है प्रोन। जैसे ही तुम लोग प्रोन करोगे ये देखो तुम पूरी तरीके से यहीं पे आके हाइड हो जाओगे और कोई भी बंदा तुमको नहीं देख पाएगा। यहाँ तक कि तुम्हारे टीममेट को भी पता नहीं चलेगा कि इसके अंदर तुम लोग लेटे हुए हो, ठीक है। हालांकि नंबर से उनको बस दिखेगा लेकिन तुम लोग नहीं दिखने वाले।
कोई भी बंदा तो तुमको अंदाजा भी नहीं कर सकता कि यहाँ पर कोई होगा। मैं पहले ही बता दूं कि यहाँ से नेट भी बाहर जाती है, मॉली भी बाहर जाती है और साथ ही साथ तुम बंदों को फायर करके भी यहीं से डैमेज कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आने के बाद अगर तुम एफपीपी करते हो या फिर जो ड्रोन व्यू है वो एक्टिवेट करते हो तो नीचे का जो पूरा हिस्सा है वो तुमको यहीं से देखने को मिल जाएगा। तो अगर यहाँ पर लास्ट जोन अगर कभी बन जाता है या फिर इस क्रिम्जन कैसल में बहुत सारे बंदे आ जाते हैं, तुमको ट्रोलिंग वीडियो बनानी है तो भाई बस इसके अंदर आके लेट जाओ कुछ इस तरीके से। उसके बाद तुम जितने बंदे चाहो उतने बंदे मार सकते हो। तो फ्री में वॉइस पैक आया है BGMI में, बहुत लोगों को इसके बारे में नहीं पता तो अपने दोस्तों को भी बता देना जिसको भी नहीं पता इसके बारे में, या फिर तुमको नहीं पता तो तुम भी जान लो, ठीक है। क्रेट वाले पे जाना, उसके बाद जो लास्ट वाला क्रेट है ना सोल्जर क्रेट, उसमें तुम लोगों को जाना है, ठीक है। यहाँ पे आके ये देखो जितने भी इंडियन वॉइस पैक है वो अपने को यहीं पे देखने को मिल जाती है, बहुत सारे अलग अलग लैंग्वेज का देखने को मिल जाता है। तो बस अपने को बीपी कॉइन ही तो लगाना है यहाँ पर, बस तुम्हारे पास तो भर भर के बीपी कॉइन होगा, उसका यूज करके इसका क्रेट ओपन करना। दो तीन बार ओपन करोगे तुम्हें एक वॉइस पैक बड़े आराम से मिल जाएगा, यानी कि ये जितने भी वॉइस पैक है वो तुमको मिल ही जाने वाला है बस इस क्रेट को ओपन करने पे। तो बस इसको निकालो, निकालने के बाद क्या करना, देखो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, यहाँ पे आने के बाद इस ऑप्शन पे क्लिक करना। उसके बाद देखो यहाँ पर तुम्हारा जो वॉइस पैक है उसको कस्टमाइज कर लेना अपने हिसाब से कि तुमको मैच में क्या क्या रखना है।
फिफ्थ ग्लिच की हम लोग बात करते हैं BGMI की, तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, इसको थोड़ा सा ध्यान से सुनना, ठीक है। तो जो ऑटोमेटिक रिवाइव किट है ना उसको तुम लोगों को ले लेना है। उसको लेने के बाद तुमको एक लेना है वम्पायर पावर, उसको एक्टिवेट करके पहले से ही रख लेना है, ठीक है। वो रखने के बाद तुमको क्या करना है, ये जो मॉन्स्टर ट्रक है ना इसको लेके आना है शेल्टर के ये वाले दरवाजे पे, ठीक है। यहाँ पे आके अपना जो मॉन्स्टर ट्रक है उसको कुछ इस तरीके से अंदर की तरफ लेके जाना, सीट चेंज करना और मॉन्स्टर ट्रक के ना ये पीछे साइड तुम लोगों को बैठना है। यहाँ पर आके नेड को क्या है कुछ इस तरीके से खींचना है और जैसे ही तुम नॉक होगे सीधा तुम आ जाओगे अंडरग्राउंड इस शेल्टर के। यहाँ पे आने के बाद जो मैंने पहले कहा था कि ऑटोमेटिक रिवाइव ले लेना, वो यहाँ पर काम आने वाला है। उसका यूज करके तुम यहीं पे कर सकते हो अपने आप को रिवाइव और यहीं पे तुम लोग घूम सकते हो, चाहो तो टहल सकते हो। और मैं अभी बताऊंगा तुम लोगों को अंडरग्राउंड कैसे घूमना है इसके बारे में, ठीक है। तो हील वगैरह बढ़िया कर लेना। तो यहाँ पर तुम लोग अगर वम्पायर वाली पावर एक्टिवेट करोगे ना तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो क्या करना है तुमको, ये जो नीचे पानी दिख रहा है ना, बस इसके अंदर जो है जंप लगाना है तुमको कुछ इस तरीके से और अपना वम्पायर वाली पावर पे क्लिक करते रहना है, करते रहना है। एक टाइम पे जाके, एक टाइम पे जाके तुम्हारा जो प्लेयर है वो वम्पायर वाली पावर यूज कर लेगा और तुम कुछ इस तरीके से हवा में उड़ते रहोगे यही जमीन के अंदर, यानी कि अंडरग्राउंड। अब तुम ऐसे ही घूम सकते हो। अगर लास्ट सर्कल वगैरह यहाँ पे बनता है तो तब तुम्हारे लिए बहुत अच्छा चीज ये हो जाने वाला है। रही बात यहाँ से निकलना कैसे है, तो बड़े आराम से तुम यहाँ से निकल सकते हो। बस इस पानी में जंप कर देना, उसके बाद तुम सीधा इस अंडरग्राउंड से बाहर निकल जाओगे। और मैं पहले ही बता दूं कि यहाँ से नेट मॉली हम कुछ भी नहीं कर सकते, फायर भी नहीं कर सकते, तो बंदों को डैमेज नहीं होगा। तो सिक्स ट्रिक की हम लोग बात करते हैं, फिर ग्लिच की हम लोग बात करते हैं। तो इसके लिए तुमको चाहिए हॉर्स, ठीक है। हॉर्स लेके आ जाना है देखो ये वाली जगह पे, ठीक है। ये कौन सी जगह है, ये है मिलिट्री बेस का ब्रिज, ये वाली। तो यहाँ पे आके जब तुम लोग आओगे तो यहाँ पर तुमको देखने को मिलेगा एक मिनी वैन। इस मिनी वैन और ब्रिज के बीच में एक छोटा सा गैप है, तुम देखो।
वहाँ पर तुमको कुछ इस तरीके से अपने घोड़े को लेके जाना है। उसके बाद ये जो लेफ्ट वाला बटन है ना, इसको जोर से क्लिक करना है। जैसे ये करोगे तुम्हारा जो ये हॉर्स है वो कुछ इस तरीके से आसमान में उड़ने लग जाएगा। और ये बहुत खतरनाक ग्लिच है भाई, तुम किसी को भी शॉक करवा सकते हो, अपने टीममेट को भी, या फिर एनिमी देखेगा वो भी चौंक जाएगा कि ये कैसे हुआ। चाहो तो तुम इसी में रह सकते हो क्योंकि ये बहुत टाइम लेता है गिरने में, या फिर अगर तुम्हारे पास वम्पायर वाली पावर पहले से ही एक्टिवेटेड है तो क्या करना है, इस हॉर्स से एग्जिट कर देना है। एग्जिट जैसे ही करोगे देखो तुम कुछ इस तरीके से उड़ने लग जाओगे, मतलब यहीं पे आसमान में। पोचिंकी देखो कितना छोटा नजर आ रहा है, मतलब ये बहुत ही खतरनाक ग्लिच है, इसका यूज करना, अपने टीममेट को शॉक करना। और अगर तुम वम्पायर वाली पावर भी यूज नहीं करना चाहते तो इससे भी कर देना एग्जिट, इमोट का ऑप्शन चालू करना, और कोई भी इमोट करना भाई बहुत ज्यादा खतरनाक लगता है इसको करने में। और मैं पहले ही बता दूं कि अगर तुम यहाँ से गिरते हो, घोड़े से अगर गिरते हो तो तुम्हारे पास पैराशूट होती है, तो वो खोल के तुम नीचे बड़े आराम से जा सकते हो बिना डैमेज के। या फिर अगर तुम वम्पायर वाली पावर यूज कर रहे हो, वम्पायर का जो टाइमर है वो खत्म हो जाता है और तुम गिरने लग जाते हो, तो फिर तुमको फिर भी डैमेज नहीं होने वाले, क्योंकि तुमको तो पता होगा जब वम्पायर पावर यूज करके हम नीचे गिरते हैं तो हमको डैमेज नहीं होता। तो बिल्कुल इतना ऊपर से गिर के भी हमको डैमेज नहीं होने वाले।
तो ये जितने भी ट्रिक्स एंड ग्लिचेस मैंने बताए इसका यूज़ करना, क्योंकि बहुत कमाल किया है। एक आध बार तो यूज़ कर ही लेना, ये ना हो कि ये फिक्स हो जाए और तुम लोग फिर बाद में कहो कि यार यार यूज़ नहीं कर पाए। तो इन सब का यूज़ करना, खास करके ये जो घोड़ा वाला था ना, ब्रिज वाला, इसको तो पक्का यूज़ करके देखना, क्योंकि ये अभी भी वर्क कर रहा है। इसको आज ही जाके गेम में एक बार ट्राई करना, अपने टीममेट को भी बताना। और अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्तों को भी शेयर करो इस वीडियो को, ताकि थोड़े बहुत व्यूज आए हमको भी, है कि नहीं। तो इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना तुम लोग। ये रहा मेरा INSTAGRAM, यहाँ पर आके तुम मुझको बातें कर सकते हो मुझसे, या फिर मुझको मैसेज भी कर सकते हो, यहाँ पर आके मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। इसका लिंक तुमको पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन दोनों में मिल जाएगी, तो जल्दी से मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर लो। मैं मिलता हूँ अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए ठोकते रहो।